Guys, welcome back to my channel. Hope you all are doing great. If you are new to this channel then do not forget to subscribe my channel. So जैसा कि आज का टाइटल आप लोगों ने देख ही लिया होगा, आज मैं आप लोग शेयर करने वाली हूँ top 5 blushers. होप आपको ये वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन को भी हिट कर देना, जिससे कि फ्यूचर में आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। So yes, without wasting our time, let get start. So guys, जो फर्स्ट ब्लशर की मैं बात करने वाली हूँ वो है ये शुगर का ब्लशर। एंड गाइज, आपने ये मेरी मोस्टली वीडियोस में देखा होगा और ये मेरा one of the favourite blusher है और इसको तो आप ज़रूर से ज़रूर बाय करना। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा ब्लशर का शौक है तो आप ये वाला ब्लश को डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि सबसे बड़ी बात है इसकी पैकेजिंग। आप ये देखो, इसकी पैकेजिंग जो है वो आपको इस टाइप से रिसीव्ड होगी, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा ट्रैवल फ्रेंडली है। अगर ये गिरता भी है तो ये टूटता नहीं है, ना इसमें कोई मिरर है और ना इसका कोई प्लास्टिक का कंटेनर है जो गिर गया तो टूट जाएगा। ये कुछ इस टाइप से गत्ते टाइप है और मतलब सही है, इस टाइप से आपको रिसीव्ड होगा। एंड गाइज, ये सबसे ज़्यादा फेवरेट है मेरा, मतलब इससे अच्छा ब्लशर मैंने नहीं देखा। और बात करूँ इसकी प्राइस की ना, तो इसका प्राइस भी बहुत कम है अगर मैं कंपेयर करूँ ये प्रोडक्ट का। और अगर बात करूँ कि मतलब इसकी आ, मतलब इसकी पिगमेंटेशन, इसका स्वॉच, सब कुछ इतना परफेक्ट है कि इसके लिए तो आप है ना पाँच सौ रुपये भी आ, मतलब स्पेंड कर सकते हैं, बट ये आपको सिर्फ मिलेगा थ्री हंड्रेड रुपीज़ का, जो मुझे लगा इसका बेस्ट पार्ट है। Like three hundred to three fifty है और बाकी डिस्काउंट पर भी अवेलेबल हो जाता है कई बार, लाइक पर्पल वगैरह पे काफ़ी अच्छे डिस्काउंट्स वगैरह आते हैं, तो आप उस टाइम पे इसे बाय कर सकते हैं। तो गाइस, सबसे पहले मैं दिखा देती हूँ इसका स्वॉच। तो ये देखिए गाइस, इसका स्वॉच देखो कितना ज्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है गाइस, अल्टीमेट है और इतना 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 सॉफ्ट है ना, लगने के बाद बहुत ही ज्यादा नेचुरल सा लुक देता है और इसमें कोई भी चंकी पार्टिकल्स नहीं है। आई I mean mean, ये फुल्ली मैट है और ये बेस्ट चीज है क्योंकि मैट ब्लशर्स बहुत कम कंपनीज निकालती है, क्योंकि ऑलमोस्ट सभी ब्लशर्स में आपको थोड़ा बहुत शिमर वगैरह मिल जाते हैं, शाइन मिल जाती है, बट केस ऑफ दिस इसमें बिल्कुल भी नहीं मिल, मिलता। और जिसमें मेरा शेड है वो पिंक पिनेकल है। बाकी आपको स्क्रीन के ऊपर कहीं ना कहीं दिख जाएंगे जो इनका प्राइस, क्वांटिटी, शेड्स वगैरह वो सब आपको दिख जाएंगे। तो गाइज, मुझे ये वाला ब्लशर बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं हाईली रिकमेंड करूंगी कि इस वाले ब्लशर को तो आप ज़रूर से ज़रूर बाय करें और ये बिगनर्स के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत अफोर्डेबल भी है। तो ये तो था मेरा फर्स्ट ब्लशर। ये है मेरा सेकंड ब्लशर और ये है नायका का डियो गेट चिकी ब्लश और जिसमें मेरा शेड है वो Brazilian bombshell. And guys, ये अल्टीमेट है। लाइक इसकी मैं आपको दिखाती हूँ, ये आपको मतलब डुअल रिसीव्ड होंगे। एक आपको इस टाइप से पिंकी पिंकिश वाला है और एक ही आपको ब्राउन ब्लश होता है ना, लाइक ब्राउन ब्राउनी पिंकिश होता है वो वाला है। तो गाइज आप देख सकते हैं। अगर बात करूं कि इनके अंदर शिमर पार्टिकल्स वगैरह है या नहीं। तो गाइज़ इन, इसके अंदर शिमर है और ये फुली मैट है। और ये वाला मैंने बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया टू बी ऑनेस्ट बट ये वाला ब्लशर मैंने बहुत बार लगाती हूँ मैं मतलब बहुत बहुत बार लगाती हूँ, क्योंकि ये लगने के बाद इतना अच्छा लगता है और ये fair to medium skin tone के ऊपर बहुत ही ज़्यादा अच्छे से जाने वाला है। और ये मतलब बात करूँ प्राइस वाइज तो थोड़ा सा आ, मतलब मुझे लगा कि थोड़ा सा महँगा है बट आपको दो ब्लश रिसीव्ड होते हैं। लाइक अगर आप एक एक लोगे तो तीन सौ रुपये का तो मिनिमम एक पड़ता ही है तो आपको दो मिल रहा है। तो ठीक है तीन सौ रुपये का पर लगा लो ये छह सौ रुपये का शायद पाँच सौ निन्यानवे और मुझे एग्जैक्ट इसका प्राइस याद भी नहीं है। अगर आपको सिर्फ़ इतने से रुपए में दो ब्लश मिल रहे हैं लाइक छह सौ रुपये में तो उसमें कोई ये मुझे नहीं लगता कोई बेकार डील है बहुत ही अच्छी डील है। और इसकी जो पिगमेंटेशन है ना वो तो बहुत अच्छी है गाइस सीरियसली बहुत अच्छी पिगमेंटेशन मुझे इसकी लगी। लगाने के बाद तो इतना ज़्यादा खूबसूरत लगता है ना ये कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा। और ये ब्राउन वाला तो गाइस बहुत अल्टीमेट है, ये देखो आप। आप इसकी ये देखिए कितना प्यारा है, बिल्कुल नेचुरल इफ़ेक्ट देता है, बिल्कुल नेचुरल बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता कि आपने अलग से कोई ब्लशर लगा रखा है। जो अलग से हाईलाइट होते हैं ना वो बहुत मुझे अच्छे नहीं लगते, वो बहुत गंदे से लगते हैं। पिंक कलर वाले का स्पॉट ही दिखा देती हूँ। सो, ये है ये पिंक कलर आप देख सकते हैं ये भी बहुत ब्यूटीफुल है मैं ऐसा नहीं कह रही बट जो इसकी पिगमेंटेशन है मुझे थोड़ी सी लाइट लगी। लाइक like, अगर आपका फेयर स्किन टोन है ना तो ही आप इसे लगा सकते हैं। अगर आप थोड़े से मीडियम टू डस्की हैं तो आप इसे बिल्कुल भी नहीं लगा सकते क्योंकि बहुत ज़्यादा वॉश आउट करेगा। तो लाइक अगर आप फाउंडेशन वगैरह लगा लेते हैं तो उसके बाद ये लगाएँगे तो थोड़ा बहुत दिखेगा। बाकी इसकी बात करूँ ना तो ये काफ़ी पिगमेंटेशन मतलब इसकी पिगमेंटेशन काफ़ी अच्छी बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग है बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है। और बात करूँ इसकी फ्रेगनेंस की तो इसके अंदर किसी भी तरीके की कोई भी फ्रेगनेंस नहीं है और पैकेजिंग इसकी ज़्यादा फ्रेंडली नहीं है ट्रैवल फ्रेंडली नहीं है, क्योंकि इस टाइप का आपको प्लास्टिक का कंटेनर मिलेगा और अगर ये गिर विर गया तो ये टूट भी सकता है। तो ये ठीक है ऑलमोस्ट सभी ब्लशर का यही वाला हाल है, सबका काइंड ऑफ़ ही पैकेजिंग आती है एक दो के अलावा और इसके साथ आपको किसी भी तरीके का कोई मिरर नहीं मिलेगा। तो ये इसके दो कलर्स थे और ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है। इसके ड्रॉबैक बताना भी ज़रूरी है क्योंकि आप लोगों के साथ मैं वो सब शेयर करती हूँ जो मेरे को जितनी मेरे नॉलेज में चीज़ें हैं। तो यस ये था मेरा सेकंड ब्लशर अब हम बात करते हैं मेरे थर्ड ब्लशर की। सो गाइस थर्ड ब्लशर जो है वो है मेरा फिटमी का और ये है मेबलिन न्यूयॉर्क फिटमी और जिसमें मेरा शेड है वो है रोज थर्टी एंड गाइस ये मतलब मैं बात करूँ ना तो स्क्रीन पर बहुत अलग दिख रहा है और रियल में ये आया था ये पिंकिश है और उसमें थोड़ा सा ऑरेंज शेड लग रहा था। बट ओवरऑल ये अगर मैं बोलूँ तो अच्छा शेड है, मैं शेड में कमी नहीं निकाल रही बट मैंने इसको ऑरेंज काइंड ऑफ़ लगा इसलिए मंगाया था क्योंकि पिंक तो मेरे पास ऑलरेडी था ही तो इसकी इतनी रिक्वायरमेंट मुझे नहीं थी। बट अब आ गया तो रिटर्न नहीं कराया मैंने क्योंकि मुझे ये अच्छा लगा, इसकी पिगमेंटेशन अच्छी है। एंड गाइस इसके अंदर आपको शिमर पार्टिकल्स मिलेंगे शाइनी वाला है बट लगाने के बाद ऐसा नहीं है अलग से भड़कीला सा लगेगा कि बहुत ज़्यादा शाइन लगा रखा नहीं। ये मतलब आपकी स्किन पे बहुत अच्छे से शाइन करेगा लगने के बाद। और बात करूँ सबसे जो ड्रॉबैक है वो है ये बहुत कम क्वांटिटी में रिसीव्ड हुआ है। गाइस मतलब इसके साथ आपको कोई मिरर नहीं मिलता, कुछ नहीं मिलता, इतना छोटू सा है ये। और इसका जो ये है ना प्लास्टिक का कंटेनर ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेटेड है, बहुत ज़्यादा लाइट वेट है। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ ब्लशर की ना तो ब्लशर बहुत ही अच्छा है और इसमें आपको गोल्ड गोल्डन पार्टिकल्स मिलते हैं, ना कि सिल्वर। तो ये आपको एज ए हाईलाइटर भी काम करता है, ये देखिए, इसकी पिगमेंटेशन देखिए। कितनी अच्छी पिगमेंटेशन और कलर है ना, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है लगाने के बाद, बहुत ही ब्यूटीफुल लगा। इसीलिए मैंने इसको रिटर्न पे नहीं डाला और ये मेरे हिसाब से सब स्किन टोन के ऊपर जाएगा। तो अगर आप कोई भी अंडर मतलब कोई भी स्किन टोन हो तो आप इसे डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है और मुझे ये वाला ब्लशर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। मतलब प्राइस वाइज मुझे लगा कि क्वांटिटी थोड़ी सी कम आई है बट पिगमेंटेशन वाइज ठीक है, बहुत अच्छा है और ये आप डेफिनेटली बाय कर सकते तो फोर्थ ब्लशर है ये फ्लावर का एंड जो इसमें मेरा कलर है वो थोड़ा सा मतलब गड़बड़ आ गया। लाइक जो मैंने शेड मंगाया, बाकी अगर आप इसमें शेड कोई दूसरा मंगाओगे ना तो इसकी पिगमेंटेशन बहुत अच्छी है और इसकी जो पैकेजिंग है ना वो आप ये देखिए। ये बिल्कुल रोज बना हुआ है, बहुत ही लग्जूरियस सा लगता है लगने के बाद ये। लाइक बहुत ही लग्जूरियस इसकी पैकेजिंग मुझे लगी और बहुत ही ब्यूटीफुल सा लगता है। और जिसमें मेरा शेड है वो है स्वीट पी और ये बहुत ही सर्टन है लाइक ये बिल्कुल नेचुरल अगर आप बहुत आपको लाइट ब्लशर का शौक है, बहुत ज़्यादा पिंक पिंक आपको अपने चिक्स पसंद नहीं तो आप इसे डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। और अगर आप आ, मतलब ब्रांड तो ब्रांड वाइज अगर मैं बात करूँ तो बहुत अच्छा है बट अगर मैं ये कलर वाइज लाइक शेड की बात करूँ तो शेड इतना ज़्यादा अच्छा मुझे ये वाला नहीं लगा। आप इसकी जगह कोई और शेड ट्राई कर सकते हैं। मुझे जब मैंने एक बाय किया था तो मुझे इतनी नॉलेज नहीं थी बट आ गया तो फिर मैंने रिटर्न नहीं किया क्योंकि मुझे इसकी पैकेजिंग इतनी ज़्यादा ब्यूटीफुल लगी कि बस। हाँ अब मैं दिखा देती हूँ इसका स्वॉच आपको। तो यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे, ठीक है, अब दिखाती हूँ। तो ये देखिए तो ये वाले से भी ये बहुत लाइट है। तो ये बिल्कुल सर्टन लुक चाहिए ना आपको मतलब बिल्कुल लाइट लाइक ऑफ़िस वगैरह जा रहे हैं और अगर आपको लगाना ही है ब्लशर बहुत ज़्यादा शौक हो, मेरी तरह हो लाइक मुझे ब्लशर बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप इसे डेफिनेटली मंगा सकते हैं। और अगर बात करूँ इसकी पिगमेंटेशन की ना तो बहुत ही अल्टीमेट इसकी पिगमेंटेशन है बट थोड़ा सा लाइट है। आ, सिर्फ़ फेयर स्किन टोन वालों के लिए है ये मीडियम के लिए भी नहीं है और डस्की स्किन टोन के लिए उन दोनों को ही वॉश आउट करता है। तो अगर आप ऐसा काइंड ऑफ़ ब्लशर चाहते हैं इसी ब्रांड का तो इसमें कलर कोई दूसरा बाय कर लेना अदरवाइज़ ये बहुत अच्छा है। तो ये था मेरा फोर्थ वन ब्लशर अब हम बात करेंगे मेरे फिफ्थ और लास्ट ब्लश ये है मेरा लास्ट वन एंड ये है Maybelline New York master फ्लैश क्रेटर एंड इसमें जो मेरा शेड है वो है, क्या है मेरा शेड इसमें? किस बाइट इसमें जो मेरा शेड है वो किस बाइट है। और बात करूँ इन सब ब्लशर्स की ना तो जो सबसे अच्छी पैकेजिंग है ना वो इसकी है, क्योंकि इसका रीज़न है कि इसके साथ आपको मिरर भी मिलता है। मिरर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइज़ मिरर तो होना ही चाहिए। लाइक अगर आप कहीं जा रहे हो और आपके पास मिरर नहीं है और सिर्फ़ ब्लशर है तो आप कैसे लगाओगे? तो इसमें आप अपनी शक्ल वकल देख सकते हैं। और बात करूँ इसके शेड की तो आप देख सकते हैं इसमें आपको डुअल इफ़ेक्ट मिलेगा। लाइक ये लाइट पिंक है और ये डार्क थोड़ा सा, और ये पिंक भी नहीं है मतलब थोड़ा सा लाइक रेड अंडर टोन में मतलब रेडिश सा है। और ये ऑल टाइप ऑफ़ स्किन के लिए लाइक अगर आप डस्की हो ना तो भी ये आपके ऊपर बहुत ब्यूटीफुल लगना है। मीडियम स्किन टोन है फेयर स्किन टोन है, सबके ऊपर जाएगा। और इसके अंदर आपको जो पार्टिकल्स है वो मिलेंगे। लाइक ये थोड़ा बहुत इसमें आपको सिल्वर शिमर पार्टिकल्स मिलेंगे। और आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल है ये, बहुत बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। प्राइस वाइज ये थोड़ा सा मुझे एक्सपेंसिव लगा बट ठीक है, मैंने मंगा लिया और मुझे इसकी पिगमेंटेशन बहुत अच्छी लगी। अब मैं आपको इसका स्वॉच दिखाती हूँ। ये देखिए आप। तो आपको ये सारे की आप देख सकते हैं कंपेयर कर सकते हैं। एक तो ये वाला बहुत ब्यूटीफुल है, एक नायका का ये वाला और ये लास्ट वन वाला। ये तीनों तो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगते हैं मुझे। मैं ऐसे बोलूँगी कि पाँचों ही अच्छे हैं ऑब्वियसली अफोर्डेबल भी हैं, काफ़ी अच्छे भी हैं बट केस ऑफ़ दिस ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत ही ब्यूटीफुल है और एक शुगर वाला है, वो बहुत ही अफोर्डेबल है लाइक बहुत अफोर्डेबल है। अगर मैं इन चारों का कंपेयर करती हूँ तो ये चारों के बजट थोड़े से हाई हैं like five five hundred seven hundred eight hundred है बट वो आपको five hundred under five hundred मिल जाता है तो वो ज़्यादा मुझे लगता है कि वो अफोर्डेबल है। तो ये इस टाइप से मिलेगा और इसकी पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है। मतलब ऐसे नहीं है कि इसका कंटेनर बहुत हल्का और नहीं, इसका कंटेनर बहुत अच्छा है, प्लास्टिक की आपको इस टाइप से पैकेजिंग इसकी मिलेगी। तो यस ये वाला ब्लशर आप डेफिनेटली बाय कर सकते हैं, बहुत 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 ज़्यादा अच्छा है। और जो इसमें जो शिमर पार्टिकल्स वगैरह हैं वो दिखते भी नहीं है, वो बिल्कुल शाइन है ना, वो ऐसे नहीं लगती लगाने के बाद अलग से हाईलाइट हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये थे मेरे top 5 blushers. होप आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। वीडियो को एंजॉय किया होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन को भी हिट कर देना। सो यस गाइज, मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care guys.